हेलो दोस्तों, आज सीखेंगे S B I ATM machine में पैसे कैसे जमा करते हैं। इस मशीन से आप दो लाख तक पैसे डिपॉजिट कर सकते हो। आपको और लाइन में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, हम S B I cash deposit ATM machine में आ चुका हूँ।
तो सबसे पहले आपको एटीएम कार्ड इस तरह से पकड़ लेना है और ये जो चिप वाला भाग है इस तरह से मशीन के अंदर डाल देना है। डाल देने के बाद आपको वेट करना पड़ेगा। सबसे पहले डोमेस्टिक ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद येस पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपका ट्रांजैक्शन प्रोसीड होगा। उसके बाद प्लीज़ सिलेक्ट योर लैंग्वेज, तो सिंपली आप इंग्लिश को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद लेफ्ट साइड में डिपॉजिट ऑप्शन आएगा, आप सिंपली डिपॉजिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद राइट साइड में Cash Deposit ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड वेट करेंगे, your transaction is being processed. उसके बाद नीचे कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप 10 से लेकर 90 तक कोई भी नंबर टाइप कर देंगे। चलिए दोस्तों, हम कोई भी नंबर टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे येस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद please enter your pin, ATM pin type करना है। तो चलिए हम मेरा पिन टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद इधर दिखाएगा please select your account type. इधर दो ऑप्शन है, सेविंग्स और करेंट। मेरा सेविंग्स है तो सेविंग्स पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा और इस तरीके से Cash Deposit करने के लिए ये ओपन होगा। इसमें आपको कैश रख देना है, जितने भी आप Cash Deposit करना चाहते हो। और यहाँ पे लिखा हुआ है केवल 100, 200 और 500 की नोट एक्सेप्टेबल है। उसके बाद नीचे एंटर ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। आप जितना भी अमाउंट डाला था उसे काउंट किया जाता है। उसके बाद इस तरह के इंटरफेस आएगा, दिखाएगा कितने आप 100 का नोट, कितना 200 का नोट और कितना 500 का नोट आप डाल। अगर आप और भी कैश ऐड करना चाहते हो तो राइट साइड में ऐड मोर कैश ऑप्शन पर क्लिक करके और भी कैश जमा कर सकते हो। तो मुझे और कैश नहीं जमा करना है तो सिंपली कन्फर्म ऑप्शन पर क्लिक कर दिया हूँ। और देख सकते हो इस टाइप का रिसिप्ट निकल के आता है।
आप कितने रुपये डिपॉजिट किए हो इस रिसिप्ट में दिखाएगा।
कभी-कभी मशीन में मनी डिपॉजिट होने के बाद भी आपका पासबुक में अपडेट नहीं होता, थोड़ा लेट होता है, आपको घबराना नहीं है। कुछ टाइम के बाद वो मनी डिपॉजिट हो जाता है। उसके बाद वेट करना है और आपको आपका एटीएम कार्ड निकाल लेना है। इस तरह से आप बड़ी आसानी से आप Cash Deposit कर सकते हो। Thanks for watching the video.